अच्छा एको क्या होता है ये बताओ। आपने सुना है सबने एको?
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
कहाँ सुना है? घर, घर में सुना है?
Repeating
खाली कमरे में।
गूंजने को
कल।
सर हॉल में।
कहते हैं। सर सर
अच्छा हॉल में।
repeating of a same
आवाज जब गूंजती है।
सर जहाँ पे सर ऑब्जेक्ट्स कम होते हैं सर वहाँ पे एको होता है।
अच्छा।
सर क्योंकि साउंड टकरा के वापस आ जाता
बिल्कुल। तो ऑब्जेक्ट्स मान लो आप कहीं भी चले जाओ अकेले हो तो वहाँ पे एको सुनाई देता है क्या?
Yes, sir. Sound Yes, sir. Yes, sir. अगर we are surrounded by some objects.
Sir
हाँ तो उसके पहले हमें पढ़ना पड़ेगा रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड। क्या पढ़ना पड़ेगा?
Refraction of sound.
Reflection of sound, ठीक है।
Yes.
उसके पहले हम रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड पढ़ते हैं। अच्छा रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट पता है क्या होता है?
Yes, sir. थोड़ा थोड़ा. Yes, sir.
हाँ यदि किसी भी मिरर पर, ठीक है, सुनो
Yes sir. Sir the angle of inside in plane mirror sir the angle of incident is equal to angle of reflection.
बेटा, ये रिफ्लेक्ट, ये रूल्स हैं, ठीक है। बेसिकली रिफ्लेक्शन क्या होता है? Bouncing back of light in same medium. Reflection of light क्या होता है?
Bouncing back of
bouncing back of light.
Back of light in same medium, है ना,
Yes, sir.
Same medium after strike any reflecting surface, ठीक है।
Yes.
किसी भी सरफेस से, ठीक है, यदि लाइट रे टकरा गई है और टकरा के वापस उसी मीडियम में चली गई है तो उस फिनोमिना को हम क्या बोलते हैं? Reflection of light. Clear है? अब रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट में आपने पढ़ा होगा, ये वाली जो रे आती है इसको बोलते हैं इंसिडेंट रे, और ये जो रे जाती है
Yes, sir. Same.
Yes sir.
उसको बोलते हैं रिफ्लेक्टेड रे।
Sir sixty sixty degree का एंगल बनाते हैं।
हाँ हाँ, और नहीं ऐसा है बेटा, हमेशा ये वाला जो एंगल है, ये वाले एंगल को बोलते हैं एंगल आई और इस वाले एंगल को बोलते हैं एंगल आर. दोनों एंगल क्या होते हैं? इक्वल होते हैं। चाहे ये 60 का होगा तो वो भी 60 का होगा, ठीक है, दोनों 40 40 के हो सकते हैं, लेकिन दोनों की वैल्यू जो होगी वो कितनी होगी? सेम ही रहती है।
Equal.
आ गई बात समझ में?
Yes.
ठीक है।
Yes sir.
अब ऐसे ही क्या होता है, कोई भी यदि वेव आती है, साउंड वेव आती है, वो भी क्या करती है, किसी सरफेस से स्ट्राइक करके सेम मीडियम में चली जाती है, उसको हम बोलते हैं रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड। क्या बोलते हैं?
Reflection of
हम्म, ठीक है, आ गई बात सुनने?
यस सर, थोड़ी थोड़ी कर रही
हाँ हाँ अब जैसे सेम है, सेम फिनोमिना है, लेकिन यहाँ की लाइट की जगह हम क्या लिख देंगे? वेव लिख देंगे। क्या लिख देंगे?
तो
तो वो क्या हो जाएगा? रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड या वेव। ठीक है,
तो मतलब वो भी ऐसी होगी जो
सेम सेम डेफिनेशन। ठीक है,
दोनों सेम होंगी उसमें भी।
हाँ ठीक है, कि जब भी कोई साउंड वेव किसी सरफेस से टकराती है, टकरा करके सेम मीडियम में चली जाती है, उसी फिनोमिना को हम क्या बोलते हैं? रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड। क्लियर है?
सर सेम मीडियम से क्या मतलब?
सेम मीडियम मतलब जैसे बेटा इधर देखो, मान लो ये आपका कोई बॉक्स है, ये क्या है? बॉक्स है। तो कोई रे आई तो वापस उधर चली गई, वो बॉक्स में नहीं गई, तो इसको बोलते हैं रिफ्लेक्शन। आ गई बात सुन में?
Yes sir.
Sir साउंड की भी रिफ्लेक्शन होती है।
तो रिफ्लेक्शन साउंड की भी रिफ्लेक्शन होती है। ठीक है, अब इधर देखिए कि कभी भी कोई भी एनर्जी, चाहे लाइट हो या साउंड हो, ठीक है, चाहे लाइट हो या साउंड हो, यदि किसी सरफेस पे आई है, किसी सरफेस पे वो इंसिडेंट हुई है, क्लियर है, कोई भी रे यदि एनर्जी आपकी इंसिडेंट हुई है तो उस एनर्जी के थ्री पार्ट होते हैं।
ओके सर.
कितने पार्ट होते हैं?
Three part.
Three part.
Three parts होते हैं। ठीक है, कुछ पार्ट रिफ्लेक्ट हो जाता है, कुछ पार्ट क्या हो जाता है,
रिफ्लेक्ट।
कुछ पार्ट दूसरे मीडियम में चला जाता है, इसको बोलते हैं रिफ्रेक्ट, और कुछ पार्ट ये सरफेस क्या कर लेती है, एब्जॉर्ब कर लेती है। सरफेस क्या कर लेती है,
Absorb.
Absorb कर लेती है।
sir आपने आफ्टर के आगे क्या लिखा है?
क्या बेटा,
Sir sound को कैसे एब्जॉर्ब कर
आफ्टर के आगे सर आपने क्या लिखा है?
एक बार और बताना।
लेता है?
एक, एक मिनट रुको,
सर आपने आफ्टर के आगे क्या लिखा है?
स्ट्राइक।
साउंड भी रिफ्लेक्टिंग सरफेस से ही बाउंस होता है बस।
सर साउंड कैसे एब्जॉर्ब कर लेता है?
ठीक है, हर चीज क्या होती है,
सर ये सर एक बार और बताना सर, आपने सर रिफ्लेक्ट बताया।
ठीक है,
सर रिफ्लेक्ट और रिफ्रैक्ट में क्या डिफरेंस?
स्ट्राइक। देखो एक मिनट, आपका देखो reflector,
excuse me sir.
हम्म,
Sir जैसे हम लाइट की बात करें तो सर लाइट तभी अच्छे से रिफ्लेक्ट होती है जब जो ऑब्जेक्ट है वो कम एब्जॉर्ब करे लाइट को।
हाँ बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल।
साउंड में भी ऐसा कब होता है?
ज-, देखो रिफ्लेक्ट का मतलब होता है वापस उधर चले जाना, रिफ्लेक्ट का मतलब है दूसरी साइड आना। ठीक है, आ गई बात सुन में।
यस सर।
जैसे आप इधर देखो कि यहाँ पर हम देखें कि कोई एनर्जी है, ठीक है, जैसे आपने यहाँ पे एक ग्लास स्लेब ले लिया, क्या ले लिया, ग्लास स्लेब, यहाँ से आपने उसको लाइट मारा, ठीक है, इधर से आपने उसको लाइट मारा, तो बताइए कि लाइट पूरी की पूरी एनर्जी इधर उतनी ही तेज आएगी?
No sir.
थोड़ी सी कम हो जाती है, नहीं होती है?
सर लास्ट वाला एक बार स्लाइड दिखा दीजिए।
कम हो जाते हैं।
Yes sir.
दिखा देंगे दिखा देंगे। थोड़ी सी क्या हो जाती है, एनर्जी कम हो जाती है लाइट, ठीक है।
Yes sir.
Yes
Yes sir.
Sir
क्यों कम हो जाती है? क्योंकि कुछ क्या हो जाता है, कुछ पार्ट रिफ्लेक्ट हो जाता है और कुछ ये मीडियम क्या कर लेता है,
Absorb.
Absorb
absorb
absorb कर लेता है, इसलिए उसकी इंटेंसिटी कम हो जाती है। क्लियर है?
Okay sir.
तो हमें
तो सर ये सर रिफ्रैक्ट सर
यस सर।
ठीक है,
कैसे हुआ सर समझ में नहीं आया सर।
कैसे हुआ का क्या मतलब है?
मतलब सर ये रिफ्रैक्शन समझ में नहीं आया सर।
दूसरे मीडियम में नहीं जाती क्या कोई भी लाइट रे?
सर एक मिनट एक मिनट सर आप एक मिनट बाद स्लाइड
अच्छा एक बार बता, कोई लाइट है, यदि आपने इधर रखा, एक रख दिया, वैक्स रख दिया या पेज रख दिया पेपर, तो अंदर थोड़ी सी भी लाइट नहीं आएगी क्या?
ओके सर।
आएगी ना, तो उसको रिफ्रेक्ट,
आएगी सर।
यस सर आएगा।
उसको रिफ्रेक्ट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? रिफ्रेक्ट।
मीडियम एब्जॉर्ब क्यों करते हैं?
सर ये आपने आई और आर बनाया है सर इसमें क्या मतलब है सर इसका एंगल में?
बेटा यह है एंगल ऑफ इंसिडेंस बोलते हैं इसको। क्या बोलते हैं? एंगल ऑफ इंसिडेंस। अभी पढ़ेंगे, अभी बताऊं, अभी तो हम जनरल जन, जनरल बातें कर रहे हैं अभी तो हम, रुको अभी नहीं पढ़ रहे हैं, ठीक है।
इसका क्या मतलब है?
सर
तो देखो कोई भी चीज क्या होती है बेटा, रिफ्लेक्ट भी होती है, एनर्जी आती है, रिफ्लेक्ट होती है, एब्जॉर्ब होती है। लेकिन यदि हम रिफ्लेक्शन पढ़ रहे हैं तो हम ये मानते हैं कि मैक्सिमम पार्ट रिफ्लेक्ट हुआ है। यदि हम रिफ्लेक्शन पढ़ रहे हैं तो हम क्या मानते हैं कि मैक्सिमम पार्ट क्या हो रहा है, रिफ्लेक्ट हो रहा है, वहाँ कोई एब्जॉर्प्शन या रिफ्लेक्शन नहीं हो रहा है। लेकिन रियल में तीनों चीजें हमेशा होती है।
नहीं हो रहा है।
क्लियर है? जैसे हम अपना मिरर को, अब कितनी एनर्जी होती है उसको कैलकुलेट कर सकते हो क्या?
Sir ऐसा क्यों माना?
सर आप रिफ्रेक्ट एक और बार समझा सकते हो?
रिफ्लेक्ट का मतलब बेटा एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाना। क्लियर है?
मीडियम एब्जॉर्ब क्यों करते हैं?
मीडियम में पार्टिकल होते हैं, वो एनर्जी को एब्जॉर्ब नहीं करेंगे क्या?
करेंगे सर।
करेंगे ना।
Yes sir.
देखो कोई भी वेव है वो पार्टिकल के थ्रू जाती है। पार्टिकल क्या करते हैं, एनर्जी एक दूसरे को देते हैं।
Yes sir.
क्या वो एनर्जी हंड्रेड परसेंट दे देते हैं क्या?
No sir.
No sir.
No sir.
No sir.
थोड़ी तो वो खुद रखेंगे ना।
और सर कम। Yes sir.
Yes
Yes sir.
कम।
sir.
Yes sir.
यदि ऐसा होगा कि कोई अपनी एनर्जी नहीं रखेगा तो फिर क्या होगा? यदि आपने कोई भी सिग्नल बनाया तो वो तो इनफाइनाइट दूर तक जाना चाहिए, लेकिन ऐसा तो नहीं होता है ना।
अनलिमिटेड चला जाएगा। Yes sir.
थोड़ी देर के बाद वो क्या हो जाता है, खत्म हो जाता है। ठीक है,
Yes sir.
Yes sir.
Sir.
क्यों खत्म हो जाता है? क्योंकि वो थोड़ा सा क्या कर लेते हैं, एनर्जी को एब्जॉर्ब कर लेते हैं, कर लेते हैं।
Absorb कर लो।
ठीक है, जैसे हमने कोई लाइट चलाई, ठीक है, लाइट चलाई तो क्या होगा, हम उसको जैसे नीचे से लेजर लाइट जलाएँगे तो एरोप्लेन वाले को दिखेगा क्या?
Absorb कर ले।
No sir.
नहीं दिखता ना, क्योंकि हमारी लेजर लाइट इतनी दूर तक नहीं पहुँच पाती है, है ना?
No sir.
क्यों नहीं पहुँच पाती है? क्योंकि बीच में जो मीडियम के पार्टिकल्स हैं वो उसको क्या कर लेते हैं?
एब्जॉर्ब कर लेते हैं।
एब्जॉर्ब कर लेते हैं।
लाइट एब्जॉर्प्शन।
हाँ, उसको एब्जॉर्ब कर लेते हैं, ठीक है। तो, तो उसको बोलते हैं एब्जॉर्प्शन।
Yes.
लेकिन यदि अपन रिफ्लेक्शन पढ़ रहे हैं तो हम क्या मानते हैं कि हंड्रेड परसेंट क्या हो रहा है? रिफ्लेक्शन ही हो रहा है। लेकिन रियल में ऐसा नहीं होता है। क्लियर है? रियल में क्या होता है? तीनों चीजें।
Okay sir.
अब ये मान लो एक मिरर है, ठीक है, ये क्या है? मिरर। मिरर पे जो रे आती है उसको हम बोलते हैं इंसिडेंट रे। क्या बोलते हैं?
Incident.
Incident
Incident ray.
रे। और जो रे रिफ्लेक्ट होती है उसको हम बोलते हैं रिफ्लेक्टेड रे। क्या बोलते हैं?
Reflected ray.
Reflected ray. ये वाली रे कौन सी है?
Reflected ray.
Reflect.
रे, ठीक है। और इनका जो पॉइंट होता है उस पे यदि हम परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं, उस परपेंडिकुलर को बोलते हैं नॉर्मल। क्या बोलते हैं?
सर आप एक और बार बता सकते हो क्या होता है रिफ्लेक्टेड रे?
बेटा जो रे वापस जाती है, मूव अवे फ्रॉम मिरर, ठीक है, ये मूव, ये रे कैसे मूव करती है? टुवर्ड्स मिरर।
सर अगर अपन ने लाइट एकदम स्ट्रेट भेजी तो क्या होगा सर?
कैसे मूव कर रही है?
एकदम स्ट्रेट
भेजी तो क्या होगा? धीरे धीरे पार्टिकल के एब्जॉर्ब हो जाएँगे और उसका इम्पैक्ट खत्म हो जाएगा।
नो सर ये कह रहा है कि अगर मिरर पे सेम भेजी इंसिडेंट रे तो ज़ीरो हो जाएगा ना एंगल।
बताएँगे बताएँगे। अच्छा नहीं नहीं बताएँगे, देखो क्या होगा। ठीक है, जो रे मिरर से के टुवर्ड्स आती है उसको हम बोलते हैं इंसिडेंट रे, और जो रिफ्लेक्ट होके जाती है अवे फ्रॉम मिरर, ठीक है, उसको हम क्या बोलते हैं?
Reflected ray.
Reflected ray.
Reflected ray.
इस एंगल को बोलते हैं एंगल ऑफ इंसिडेंस। क्या बोलते हैं?
Angle of
Angle of incidence.
Angle of incidence.
Angle of incidence.
और इस एंगल को बोलते हैं एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। क्या बोलते हैं?
Angle of reflection.
Angle of reflection.
Angle of reflection.
Angle of reflection.
ठीक है, तो रूल ये बोलता है कि हमेशा angle of incidence angle of reflection के इक्वल होता है। रूल नंबर वन क्या बोलता है? Angle of incidence always equal to angle of reflection. Clear है?
Yes.
हमेशा ये दोनों क्या होंगे? इक्वल रहेंगे। ठीक है, नंबर टू लॉस होता है कि ये तीनों क्या होंगे? एक ही प्लेन में लाई करेंगे। कौन कौन से? Incident ray, reflected ray and normal are lies in same plane.
Okay sir, समझ गया।
ठीक है, सेम प्लेन का मतलब क्या होता है? इधर देखिए, ये मान लो एक प्लेन है मेरा हाथ, ठीक है? तो यदि कोई लाइट रे ऐसे आई है तो वो ऐसे जाएगी, ऐसा नहीं होगा ऐसे आई और इधर की तरफ़ आ जाए। क्लियर है? वो तीनों क्या होगा, यदि ऐसे आई है तो ऐसे ही जाएगी, सेम प्लेन में जाएगी, ठीक है? क्योंकि ऐसा नहीं होगा कि
अपन ने एकदम लाइट को एकदम स्ट्रेट भेजा तो
हाँ, सुनो अभी बोला ना बेटा, रुक जाओ एक मिनट, थोड़ा सुन लिया करो, वरना मैं क्लास से बाहर निकाल देता हूँ, तुम्हें पता नहीं है अभी, ठीक है? ये बात आ गई समझ में बेटा कि तीनों चीज, ये तीनों हमेशा क्या होंगे, सेम प्लेन में होंगे। मतलब ऐसा नहीं होगा कि कोई रे इधर से आई और इधर
सर आपने टुवर्ड्स मिरर क्यों लिखा है?
Incident ray towards mirror move करती है ना, ठीक है? अब ठीक है, ऐसा नहीं होगा कि ये रे इधर आई और ऐसा आपकी या नीचे चली जाए, ठीक है?
ओके सर, सर, जैसे सर सर जहाँ पे सर मिरर नहीं है सर वहाँ पे तो अन्य सारे ऑब्जेक्ट से वो रिफ्लेक्ट करेगी ना।
सर आपने एंड के आगे क्या लिखा है?
ठीक है, कहाँ लिखा बेटा? एंड Normal, normal
सर वो second point.
sir
incident ray, reflected ray and normal. अरे इंसिडेंट सुनते हो नहीं सुनते हो तुम एक बार में? Incident ray, reflected ray and normal, मतलब ये वाली रे, ये वाली रे और ये normal are lies in same plane. Clear है? मतलब ऐसा नहीं होगा कि इधर से कोई लाइट रे आई, इधर से कोई लाइट रे आई और वो ऊपर की तरफ चली जाए, है ना? मतलब प्लेन से बाहर हो जाए। हाँ, मतलब प्लेन में ही रहेगी। आ गई बात समझ में? ऐसा नहीं होगा कि इधर से मतलब लैपटॉप से लैपटॉप में आई और ऐसे निकल के आपकी तरफ आ जाए, ठीक है, आपके अंदर चली जाएगी, ऐसा नहीं होगा, ठीक है? वो कहाँ रहेगी? सेम प्लेन में ही रहेगी। क्लियर है?
ओके सर.
हाँ, अब देखो, अब यदि आप जैसे जैसे एंगल चेंज करते जाओगे वैसे वैसे आपका रिफ्लेक्ट। अब जैसे मान लो आपने angle of incidence ten degree का बना दिया, कितने का बना दिया?
टेन डिग्री.
तो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन भी कितना हो जाएगा?
Ten degree.
Ten degree.
आपने ऐसा भेज दिया तो एंगल ऑफ इंसिडेंस जीरो हो जाएगा, तो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन भी क्या हो जाएगा?
ज़ीरो.
ज़ीरो.
तो क्या होगा? लाइट रे वापस उसी साइड चली जाएगी। क्लियर है? लेकिन हमेशा रूल्स ऑफ रिफ्लेक्शन फॉलो होंगे, चाहे किसी भी टाइप का रिफ्लेक्शन हो, ठीक है? आगे बस में अब यहाँ पे हम पढ़ते हैं रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड। क्या पढ़ते हैं? रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड, ठीक है? तो आपको बस लाइट्स को रिप्लेस कर देना है साउंड से, ठीक है? तो इंसिडेंट रे होती है, वहां पे क्या हो जाएगा? इंसिडेंट वेव। ये रिफ्लेक्टेड रे तो ये कौन सी हो जाएगी?
Wave.
Reflected wave. Incident wave, reflected wave and normal are lies in same plane, बिल्कुल सेम रहेगा। आ गई बात
सर इधर नॉर्मल क्या है?
नॉर्मल बेटा जिस पॉइंट पे लाइट रे आई है उस पे परपेंडिकुलर ड्रॉ किया, उसको हम बोलते हैं नॉर्मल, ठीक है?
Excuse me sir
तो सर refracted रे कहाँ बताएँगे?
ठीक है, रिफ्लेक्टेड नहीं है, अभी अपन रिफ्लेक्शन पढ़ रहे हैं, ठीक है।
एक्सक्यूज मी सर.
हाँ
सर जो लाइट है वो तो अपन देख सकते हैं तो अपन बता सकते हैं कि ये हमेशा ही लॉ होगा। सर वेव को कैसे अपन कर सकते हैं कि ये होगा
देखो बिल्कुल ठीक है। हाँ पहली बात तो ये कि लाइट को हम देखते नहीं, ठीक है, light is a invisible form होता है, ठीक है। We can see only reflection of sound. हम क्या देख, सॉरी, हम क्या देखते हैं, लाइट का रिफ्लेक्शन देखते हैं, कभी लाइट एनर्जी को नहीं देख सकते। क्लियर है? हाँ हाँ, ये बिल्कुल हम एक प्रैक्टिकल करते हैं, ठीक है।
Yes sir.
हम एक साउंड बोर्ड लेते हैं, क्या लेते हैं, साउंड बोर्ड। एक यहाँ पे साउंड लिया, ठीक है। यहाँ पे बीच में हमने क्या लगा दिया, एक कार्डबोर्ड लगा देते हैं। क्या लगा देते हैं, कार्डबोर्ड।
कार्डबोर्ड।
अब देखो ये मैं थ्री डी में बना रहा हूँ वो डायग्राम, कार्डबोर्ड ऐसा रख देंगे, ठीक है, मतलब इधर की आवाज इधर नहीं आएगी, ठीक है। आ गई बात समझ में? ये कार्डबोर्ड रख दिया हमने बीच
Yes.
Yes sir.
में, ठीक है। अब हमने क्या किया, इसको थोड़ा सा रफ कर देते हैं ना। अब यहाँ पे हमने क्या लिया, एक पाइप लिया। क्या लिया, पाइप समझते हो?
Yes sir.
हाँ, हमने एक पाइप ले लिया। इस पाइप को पाइप बना देते हैं, रुको, ये एक पाइप लिया, ठीक है, ये एक पाइप, और यहाँ पे रख देते हैं क्लॉक। क्या रख देते हैं, क्लॉक। क्लॉक वाली कौन सी वाली, जिसमें ऐसा आवाज आती है ना, टिक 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 टिक, ठीक है, वो क्लॉक रख दी, जिससे क्या होगी, आवाज आएगी। अब हम इस साइड से एक दूसरा पाइप लेकर, एक दूसरा पाइप लेकर उस साउंड को सुनने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो देखो साउंड को सुनने के लिए हम पहले हमने पाइप ऐसा लगाया, ठीक है, फिर हमने क्या किया, सेकंड पाइप को ऐसा लगाया इधर की तरफ, फिर हमने उसको ऐसा लगाया, अलग-अलग एंगल पे उसको क्या करते हैं हम, चेक करते हैं। क्लियर है? तो सबसे अच्छा साउंड हमें कब मिलता है, जब दो, हाँ,
Yes. When it is equal to the
Same हो।
जब दोनों क्या हो, angle
Equal to the
Cylinder के
इक्वल
inch in pipe.
equal
होते हैं, ठीक है, दोनों सेम एंगल होते हैं, मतलब ये जो एंगल है,
Same हो। एंगल सेम हो।
Okay sir.
ठीक है, ये वाला एंगल जो है, ये वाला एंगल यदि इस एंगल के इक्वल होगा तो उस जगह हमें आवाज क्या होती है, सबसे अच्छी सुनाई देती है। तो हमें पता लग चलता है कि साउंड भी क्या है, रूल्स ऑफ रिफ्लेक्शन फॉलो करता है। क्लियर है?
यस सर, समझ में आ गया सर।
हाँ तो हाँ, इसको बोलते हैं साउंड बोर्ड, है ना, क्या
Okay sir, आ गया समझ में।
यस।
बोलते हैं, साउंड बोर्ड।
ठीक है, ठीक है, ये सॉफ्ट होता है, कर्टन टाइप का होता है, है ना, कर्टन समझ लीजिए, या फिर हमारे ये होते हैं ना जिसमें हम पैकिंग करते हैं, बॉक्स होते हैं ना जिसमें हम जो भी सामान पैक होके आते हैं, वो इस टाइप का बॉक्स होता है, सॉफ्ट होता है ये, है ना। आ गई बात समझ में? चलो हाँ, तो, तो ये जो आपके रूल्स ऑफ रिफ्लेक्शन लाइट के हैं, वही क्या होते हैं, rules of reflection sound के होते हैं, ठीक है।
यस सर, समझ में आ गया। wave
साउंड के भी होता
हाँ, अब क्या होता है, कोई भी चीज यदि आपकी सरफेस से टकरा रही है तो हमेशा हंड्रेड परसेंट रिफ्लेक्शन नहीं होता है, ये बात मानते हो आप?
Yes sir.
Sir.
Yes
कुछ
Yes sir.
sir.
पार्ट क्या होता है, कुछ एनर्जी क्या होती है, एब्जॉर्ब हो जाती है। क्या हो जाती है,
Absorb.
है। एब्जॉर्ब।
एब्जॉर्ब हो जाती है। आ गई बात समझ में?
Yes okay सर.
ठीक है।
Yes sir.
अब देखो एको क्या होता है, एको होता है repetition of sound, repetition of sound due to reflection of sound is called echo, is called echo. आई बात समझ में कि जहां पे रिफ्लेक्शन की वजह से साउंड रिपीट होता है बार बार, उस फिनोमिना को हम क्या बोलते हैं, एको बोलते हैं। क्लियर है? अब दिस इधर देखो, एको कहाँ सुनाई देता है, जहां पे प्रॉपर रिफ्लेक्शन हो। कहां पे सुनाई देता है,
जहां पे प्रॉपर रिफ्लेक्शन हो।
प्रॉपर रिफ्लेक्शन हो। जो सरफेस सॉफ्ट होती है, क्या होती है, वो क्या करती है, मोर एब्जॉर्ब करती है एनर्जी को, साउंड को, मोर एब्जॉर्ब साउंड, ठीक है।
जितना हार्ड होगा उतना ही इसको
हाँ, और यदि हार्ड है, सरफेस कैसी है,
हार्ड।
हार्ड।
हार्ड है, तो वो क्या करता है, एब्जॉर्ब तो करती है लेकिन लेस अमाउंट में, ठीक है,
सर ये समझ में नहीं आया है सर कि सर सॉफ्ट सॉफ्ट में ही जैसे कि ज्यादा एको होती है, हार्ड में कम होती है।
होती है इसमें बेटा एब्जॉर्ब क्या होता है, कोई भी चीज यदि आपने देखा कि एक बॉल है, ठीक है, बॉल को आप एक सॉफ्ट सरफेस पे, ये सॉफ्ट सरफेस पे मारो और एक हार्ड सरफेस पे मारो, रिबाउंस किस पे अच्छी होगी, हार्ड पे।
ये सर लेकिन कैसे होता है, जब क्यों होता है? हार्ड।
तो साउंड, साउंड भी तो ऐसी टक्कर ही है ना, पार्टिकल टकरा रहे हैं, तो पार्टिकल कहाँ अच्छे से टकरा पाएंगे, कहाँ
हार्ड।
हार्ड।
से रिबाउंड जल, जल्दी कर पाएंगे,
हार्ड
हार्ड।
हार्ड सरफेस से, ठीक है।
Sir hard sir.
अब मान लो कर्टन है, कर्टन पे कभी आप, आप बॉल मारो, कभी भी रिबाउंस होगी क्या,
नेवर
नो सर।
नहीं होगी
Sir
No sir.
ना।
no.
हाँ, वैसे आप वॉल पे है तो थोड़ी होगी, और यदि वॉल आपकी पत्थर की है तो थोड़ी ज्यादा अमाउंट में होगी, है ना, डिपेंड करेगा हर सरफेस, है ना, अलग अलग टाइप की होती है। तो जो हार्ड सरफेस होती है,
तो सर जैसे कि सर खाली कमरा होता है सर, उसमें एको होता है ज्यादा।
यार चुप, चुप चुप चुप, ठीक है?
समझ में आ गया।
हाँ ठीक है। तो हार्ड सरफेस क्या करती है बेटा? लेस अमाउंट में एब्जॉर्ब करती है। हम ये नहीं बोल सकते कि साउंड एब्जॉर्ब नहीं करती है, हर सरफेस साउंड एब्जॉर्ब करती है। तो कभी आप देखना कि जो भी एको सुनाई देता है मोस्टली कहाँ सुनाई देता है? पुराने खंडरों में या माउंटेन्स में, ठीक है?
सर सॉफ्ट और हार्ड का सर आप एग्जांपल दे सकते हैं?
सर खाली कमरे में।
अभी दिया ना अभी।
नहीं सर एक नॉर्मल एग्जांपल जो मतलब सर मतलब कमरे में हो घर में हो सर ऐसा।
ये ये अभी रुक जाओ, ऑटोमेटिक लास्ट में समझ में आ जाएगा, ठीक है?
सर खाली कमरे में।
सुनो बेटा, सुनते जाओ लास्ट
सर खाली कमरे में सॉफ्ट क्या होता है?
ठीक है बेटा, तो हार्ड सरफेस ज्यादा अच्छे से रिफ्लेक्ट करती है, तो इसलिए एको आपको कहाँ सुनाई देता है? माउंटेन्स एरिया में, ठीक है? क्योंकि माउंटेन्स किसके होते हैं?
सरफेस हार्ड है।
पत्थर के होते हैं, क्लियर है? तो पत्थर क्या होता है?
यस
हार्ड होता है, तो वहां पे रिफ्लेक्शन ज्यादा होता है। या फिर आपके पुराने खंडर वगैरह होते हैं, है ना, क्योंकि पुराने पत्थरों के होते हैं, हार्ड होते हैं, वहां पे एको सुनाई देता है। या फिर यदि आपका हॉल हो और ऊपर कैसा हो, टीन शेड हो, टीन शेड में क्या होता है? लोहे का होता है सरफेस, छत, ठीक है, तो वहां पर भी आपको एको सुनाने के चांसेस बढ़ जाते हैं। क्लियर है? हाँ, अब ये बात समझ में आ गई कि एको वहां प्रोड्यूस होता है। सेकेंड ये कि जब भी सरफेस, जैसे आपने बोला, ठीक है, कि आपने यहां से मान लो एक माउंटेन है, माउंटेन में आपने यहां से बोला हेलो, तो ऐसे बोलोगे जाके हेलो, तो आपको एको सुनाई देगा क्या?
तो मतलब सर नहीं आया।
मतलब आपको कोई भी जोर से बोलना पड़ेगा ना, क्यों?
सर जोर से बोलो।
हाई पिच में
हाँ, नहीं हाई पिच नहीं, साउंड आपने तेज बोला, ठीक है, तो साउंड क्या हो रहा है? फैल रहा है।
Yes sir.
Yes.
Yes sir.
Yes sir.
तो क्या बताओ, फैल के पूरा का पूरा साउंड वापस आपके पास आ पाएगा?
Yes
No sir.
नहीं आएगा,
sir उससे कम
No sir.
उसका थोड़ा कम अमाउंट आएगा, उसका थोड़ा
यस सर कि
Yes sir.
कम अमाउंट आएगा।
ऑब्जर्व कर लेगा ना वो।
तो हम ये चाहते हैं कि साउंड जो एरिया है वो कैसा हो, ज्यादा फैला हुआ नहीं हो, मतलब जो साउंड टकरा के आएगा उसमें कम से कम इतनी इंटेंसिटी होना चाहिए जिसकी वो हम सुन लें। आई बात समझ में?
यस सर समझ में आ
जैसे मैंने बोला धीरे से हेलो, तो आपका यदि कान में ईयरफोन लगे होते हैं तो आप सुन लोगे। क्या ईयरफोन को दूर रख के मेरी इतनी छोटी आवाज सुन सकते हो? हेलो नहीं सुन सकते हैं।
No sir.
क्यों? क्योंकि अभी आपने ईयरफोन लगाया तो वो छोटा का छोटा साउंड जितनी भी रेज निकाल रहा है वो पूरी आपके कानों में जा रही है, ठीक है। लेकिन यदि आपने इसको दूर रख दिया तो वो साउंड क्या हो जाएगा? फैल जाएगा। तो आपके कानों में क्या होगी?
गया।
कम अमाउंट, कम रेज जाएगी, तो इसलिए आपको क्या सुनाई देता है? कम सुनाई देता है। अच्छा ईयरफोन निकाल करके सुनने की कोशिश करो, आपको बहुत कम सुनाई देगा साउंड।
Yes sir.
yes sir मैंने अभी ट्राई करा।
ठीक है, तो बहुत कम। क्यों? क्योंकि जितनी एनर्जी निकल रही है, यदि आपने ईयरफोन कान में लगाए तो पूरी एनर्जी आपके कानों में जा रही है, ठीक है। लेकिन यदि आपने दूर रख दिया, ठीक है, तो वही चीज क्या होगी, वो
Yes sir. वो सर इधर
बहुत कम सुनाई
चीज फैल जाएगी, फैल जाएगी।
उधर फैल जाएगी सर एनर्जी, वो जो साउंड होगा।
तो इसलिए आपको, हाँ ठीक है, तो समझ में आया कि जो साउंड है एको उस जगह सुनाई देगा जहाँ से साउंड टकरा के वापस आए, तो उसमें कम से कम इतनी इंटेंसिटी होना चाहिए कि वो हम सुन लें।
समझ में आ yes
क्लियर है? कितनी Intensity होना
yes sir.
Yes
चाहिए कि हमारी एक सुनने की भी एक लिमिट होती है, है ना। हम जैसे चींटी चल रही है तो क्या उसका साउंड सुन सकते हैं?
नो
नहीं सुन सकते ना।
no sir.
सर।
क्यों? क्योंकि हमारे ईयर की एक कैपेसिटी है कि उ, उ, उस लिमिट से ज्यादा होगा तभी हम साउंड सुन सकते हैं, और उस लिमिट से कम अमाउंट का साउंड हम नहीं सुन सकते।
नहीं सुन सकते।
Yes.
तो एको आपको तभी सुनाई देगा जब क्या होगा, जो साउंड टकरा के आएगा उसमें कम से कम इतनी इंटेंसिटी होना चाहिए कि वो आप सुन लें। क्लियर है?
Yes.
एको की पहली कंडीशन है कि reflected sound, intensity of reflected sound should be sufficient for hearing. पहली कंडीशन क्या है? पहली condition, intensity of reflected sound, intensity of reflected, reflected sound should be, ठीक है, should be sufficient for hearing. हाँ बोलिए सर।
shikhar junior दे दीजिएगा।
ठीक, ठीक है, हाँ हाँ ठीक है, ये बात समझ में आ गई। दूसरी बेटा, दूसरी ये एक फर्स्ट कंडीशन है, ठीक है। रिफ्लेक्शन एको की फर्स्ट कंडीशन क्या है? Intensity of reflected sound should be sufficient for hearing. Clear है? सेकंड कंडीशन को समझिए कि यदि आप मान लो, अच्छा साउंड जित, हाँ, वो ब-, बताऊँगा बेटा, वापस अभी बताएँगे, वो चीज खत्म नहीं हुई है अभी।
सर दो सेकंड के लिए पीछे कर लीजिए।
अच्छा अरे रुक जाओ ना, बोल दिया कि बता देंगे तो फिर काहे मर रहे हो,
सर बस एक मिनट के लिए पीछे कर दीजिए।
Yes sir, हम वीडियो में देख।
रुक जाओ ना, अभी बचा हुआ है वो चीज बची हुई है, अभी हमने एग्जाम्पल के लिए इधर मैंने कन्वर्ट किया है।
यस।
अब देखो बेटा, यदि सा-, आपकी सरफेस बॉडी बहुत दूर है और आप बहुत दूर से बोल रहे हो तो बहुत दूर से आएगा तो साउंड बहुत ज्यादा फैल जाएगा,
यस।
Yes sir.
और बहुत ज्यादा तो टकरा के बहुत कम है आप आएगा हमारे तक,
यस।
Yes sir.
है ना। लेकिन आप नोटिस करो एक चीज कि यदि आपने एक वॉल के पास ही यहाँ पे आपने जस्ट पास रख के बोला तो क्या सुनाई दिया?
सर थोड़ा सा।
है? यदि आपने क्या किया, आपके घर की वॉल है, वॉल के पास ही आप यहाँ पे खड़े हो गए, ठीक है, इस जगह खड़े हो गए और आप बोले, तो क्या एको सुनाई दिया?
Yes sir.
सर टकरा के फैल गया।
Yes sir.
सुनाई देता है क्या तुमको? एक नहीं सुनाई
No sir.
No sir.
देता, मतलब
No sir.
No sir.
यहाँ पे हाँ, अब देखो ये बात तो क्लियर है कि पास में तो साउंड टकरा के तो आया होगा, लेकिन फिर भी हमें नहीं सुनाई दिया, इसका मतलब है कुछ ना कुछ कंडीशन तो होगी एक और भी, है ना, तो वो
No sir.
Yes.
एक और कंडीशन है।
Yes sir.
अच्छा पहले देखो, आपके पास मान लो एक बुक रखी हुई है, क्लियर है, बुक में क्या लिखा हुआ है आपको पता है, लेकिन यदि आप उस बुक को मूव कर रहे हो तो क्या पढ़ सकते हो कि वो क्या लिखा हुआ है?
No sir.
No sir.
No sir.
लेकिन आपको ये तो पता है कि वो लिखा है, कुछ ना कुछ लिखा है, लेकिन पढ़ सकते हो क्या?
Yes sir.
ये सर ये तो पता है कि लिखा है पर
No.
<laughs> पढ़ नहीं सकते।
पढ़ नहीं।
क्यों? क्योंकि हमारा एक कैपेसिटी है आई का, ठीक है, कि एक लिमिट से यदि स्लो होगा तो आप पढ़ सकते हो। जैसे कई बार ट्रेन जा रही है आपके पास से, तो हम नहीं पढ़ पाते कौन सी ट्रेन है, कहाँ जाने वाली ट्रेन है, है ना, वो बहुत,
Yes sir.
यस
हाँ ये तो पता है कुछ कुछ लिखा हुआ है, लेकिन हम पढ़ नहीं पाते हैं, ठीक है।
नहीं पाते।
तो वैसे ही हमारे साउंड की एक कैपेसिटी है कि यदि टू साउंड्स आ रहे हैं, ठीक है, तो उनमें यदि 0.1 सेकेंड का गैप हुआ, कितना टाइम का?
Zero point one.
Sir जीरो पॉइंट वन सेकंड का गैप मतलब?
Second का गैप हुआ हुआ। सुनो, यदि टू साउंड आए आपके पास, ठीक है, हमें क्या है, जैसे आपने कोई भी चीज सुनी, सुन के वो कहाँ गई, कान में गई, कान में जाने के बाद उसमें अंदर सिग्नल बने,
Yes.
Yes sir.
Signal, signal वो ब्रेन के पास गए,
Yes sir.
Yes sir.
Brain ने उसको डिकोड किया,
Yes sir.
Yes.
Yes sir.
Decode करके सुना, समझा, तब तक उस प्रोसेस में टाइम लगता है 0.1 सेकेंड। उस प्रोसेस में कितना टाइम लगता है? 0.1 सेकेंड।
Point one second.
Zero point one second.
अब हाँ, अब इस प्रोसेस के पहले यदि दूसरा साउंड आ गया तो वो साउंड सुनाई तो देगा लेकिन समझ में नहीं आ पाता हमें।
Okay sir.
क्लियर है?
नहीं आ पाएगा।
Yes sir.
Sir brain confuse हो जाएगा।
हाँ ठीक है, तो इसलिए ब्रेन जब तक एक साउंड सुन लिया उसको प्रोसेस करता है, उसके बीच में यदि आप उसको दूसरा साउंड दे दोगे तो वो उसको लेगा ही नहीं।
Yes sir.
क्लियर है? वो हमारे ब्रेन की एक लिमिटेशन है। क्लियर है?
Yes sir जैसे कंस्ट्रक्शन हो रहा है बगल में और हम नहीं सुन पा रहे साउंड किसी और का।
हाँ ठीक है, हम्म, ठीक है। तो देखो, तो क्या होता है, रिफ्लेक्टेड साउंड मतलब कम से कम यदि आपने यहाँ पे सुना, कोई भी चीज सुनी, जैसे यहाँ से आपने बोला, ठीक है, तो देखो एक साउंड तो क्या होगा, डायरेक्टली आपके कानों में जाएगा, और एक साउंड क्या होगा जो टकरा करके आएगा। ये दोनों साउंड हुए, नंबर वन तो एक डायरेक्टली आपने मुँह से बोला, कान में सुनाई देगा।
Yes sir.
और एक दूसरा साउंड कौन सा होगा? जो सामने वाली हार्ड बॉडी से टकरा करके वापस आएगा, रिफ्लेक्टेड साउंड है।
जो रिफ्लेक्ट हो गया
इन दोनों साउंड्स में कितना गैप होना चाहिए?
Zero point one second.
Zero point
Zero point one
Point one second.
0.1 second का गैप होना चाहिए।
second.
हाँ, यदि इससे कम गैप में आ गया तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि एको सुनाई दिया है।
सुनाई नहीं देगा।
क्लियर है?
Yes sir.
तो होता क्या है, अब हम ये कैलकुलेट करते हैं कि साउंड को जाने में कितना टाइम लगेगा। अब देखो, ये कोई सरफेस है, आपने यहाँ से स्पीकर से साउंड प्रोड्यूस किया, ठीक है, यहाँ तक साउंड को जाने और आने में कितना टाइम लगना चाहिए?
Zero point one second.
Zero point one second.
Zero point one second.
Zero point one second.
1 second से ज्यादा ही लगना चाहिए। यदि उसके पहले आ गया तो आपको एको सुनाई नहीं देगा, ठीक है।
नहीं देगा।
तो ये डिस्टेंस हमने ले लिया डी, कितना ले लिया?
नहीं देगा।
डी।
सर एको सुनाई नहीं देगा या साउंड सुनाई नहीं देगा?
साउंड तो सुनाई देगा, आपको पता नहीं चलेगा कि कौन सा ओरिजिनल है कौन सा रिफ्लेक्टेड है, ठीक है।
Yes.
Okay sir.
तो देखो, तो साउंड गया और वापस आएगा। चलो, साउंड की स्पीड कितनी होती है approximate?
Three hundred and forty.
Three forty metre पर सेकंड।
40 metre पर सेकेंड। तो देखो, साउंड गया और वापस आया, मतलब उसने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया? टू डी। डी डिस्टेंस गया, डी डिस्टेंस वापस आया। तो ये फार्मूला पता है, speed equal to distance upon time.
Yes
Distance upon time.
Yes sir.
Yes sir.
अच्छा, स्पीड कितनी है?
Yes sir.
340।
Three hundred and forty.
Three forty.
Distance कितना ट्रेवल किया
Two D.
D.
Two D.
Two D.
और टाइम कितना लगना चाहिए?
Zero point one.
Point one second.
Zero point one second.
One second.
तो डी की वैल्यू निकालो, कितनी होगी?
Three forty into zero point one is equal to seventeen.
Seventeen.
17 Metre. मतलब आपको मिनिमम रिफ्लेक्टेड बॉडी से कितना दूर होना चाहिए? 17 मीटर। आप दूर से बोलोगे तभी आपको एको सुनाई देगा।
Seventeen metre.
उसके पहले यदि आप यहाँ से बोल के बोलोगे तो साउंड टकरा के बहुत जल्दी आ जाएगा, तो आपको ओरिजिनल साउंड और रिफ्लेक्टेड साउंड में डिफरेंस समझ में नहीं आएगा, तो हम बोलते हैं एको प्रोड्यूस नहीं होगा। क्लियर है?
Yes sir.
तो, तो हाँ, तो सेकंड कंडीशन क्या हो गई?
Yes sir.
हाँ सर आ गया।
ठीक है, कि reflected body placed at more than 17 meter डिस्टेंस। आ गई बात समझ में? दोनों कंडीशन क्लियर हो गई कि पहला है कि जो रिफ्लेक्टेड साउंड,
सर सेकंड वाला समझाना सर एक बार।
ये क्या समझा है बेटा हमने,
सर ये तो आ गया सर आपने सर ये लैंग्वेज समझ में नहीं आई reflected body place more than 17 metre.
ये ये रिफ्लेक्टेड बॉडी
हाँ सर।
ये आपसे कम से कम 17 मीटर से ज्यादा दूर होना चाहिए,
तब आपको सुनाई देगा।
तब एको सुनाई देगा, वही तो बोला है।
ओके सर अब आ गया। ओके सर।
सर पिछली स्लाइड।
एक मिनट बेटा, बताएँगे बताएँगे वो भी बताएँगे, ठीक है। अब दो चीज समझ में आ गई, ठीक है। अब ये बताओ कि देखो हमारे घर में, मान लो हम एक घर में हैं, ठीक है, मान लो हम घर में हैं, ठीक है, एक बड़ा सा रूम है, हम यहाँ पे बीच में खड़े हो गए, ठीक है, साउंड टकराया, बोला इधर टकराएगा, इधर टकराएगा, इधर टकराएगा, इधर टकराएगा, फिर सुनाई देगा, तब तो 7.1 सेकेंड हो जाएगा ना,
यस सर।
Yes sir.
लेकिन फिर भी हमें एको सुनाई नहीं देता।
Yes sir.
क्यों नहीं देता? क्योंकि यदि इतने सारे रिफ्लेक्शन हो गए तो जैसे मान लो एनर्जी गई 100, तो इतने क्या किया, 10-20% रख
एनर्जी ब्लू
Absorb.
लिया, 80 दिया, फिर टकराया तो इसने 80 दिया, तो इसने कितना रख लिया, इसने और 20 रख लिया, बचा कितना,
एटी
इसने और ट्वेंटी रख लिया।
ट्वेंटी।
फिर इधर तो वो टकरा
सर
सिक्सटी।
टकरा के उसकी इंटेंसिटी इतनी, हाँ इतनी इंटेंसिटी कम हो गई कि वो हमारे सुनने की रेंज से ही कम हो गई।
ज्यादा एब्जॉर्ब हो गया।
क्लियर है,
ओके सर।
है ना?
Okay sir.
Yes sir.
हाँ, एक और Reason, ठीक है,
Sir but echo हुआ था।
हाँ एको हुआ था लेकिन वो सुनाई नहीं दिया तो फिर काय का एको, ठीक है, मतलब एको इसलिए प्रोड्यूस नहीं होता क्योंकि हमारी जो सरफेस होती है वो क्या होती है, ईंट की होती है, वो रिलेटिवली क्या होती है, सॉफ्ट होती है थोड़ी, ठीक है।
हाँ।
स्टोन क्या होता है, ज्यादा कड़क होता है, ईंट जो होती है वो रिलेटिवली सॉफ्ट होती है, ठीक है। दूसरी बात, हाँ, अब यदि हम एक हार्ड होता तो हाँ ठीक है, अभी और भी बताएँगे, और भी चीजें आपको क्लियर होगी।
यस सर अगर हार्ड होता तो सुन लेते क्या?
यदि आपका एक बहुत बड़ा सा ऑडिटोरियम है, ठीक है, अब ऑडिटोरियम में तो क्या होगा, बड़ी सी वॉल है, है ना, बहुत बड़ा सा है, तो यहाँ से कोई बोला तो साउंड एक ही बार टकरा के वापस आने में कम से कम 0.1 सेकेंड ले लेगा,
यस सर।
यस सर।
तो, तो एको के चांस हो जाते हैं, बढ़ जाते हैं, एको के चांस क्या हो जाते हैं, बढ़ जाते हैं।
यस सर।
लेकिन यदि थिएटर में या ऑडिटोरियम में एको सुनाई देगा तो क्या आप स्पीकर जो बोल रहा है उसकी आवाज अच्छे से सुन पाएँगे क्या?
No sir.
नहीं सुन पाएँगे। अदरवाइज कोई सॉन्ग बज रहा है तो वही का वही सुना रहा है, समझ में ही नहीं आएगा कौन सा रिपीटेड है और कौन सा ओरिजिनल है, ठीक है।
Yes sir.
तो वहाँ पर हम चाहते हैं कि रिफ्लेक्शन नहीं हो, एको प्रोड्यूस नहीं हो।
नहीं।
तो कभी भी आप किसी भी ऑडिटोरियम में जाएँगे तो आपको देखना हमेशा यहाँ पर कर्टन्स लगे होते हैं साइड में। क्या लगे होते हैं?
कर्टन्स। कर्टन्स कैसे होते हैं? सॉफ्ट बॉडी होती है। कैसी होती है? सॉफ्ट बॉडी होती है।
Soft body.
और सॉफ्ट बॉडी साउंड को अच्छे से रिफ्लेक्ट,
यस सर वो ज़्यादा
Absorb.
हाँ वो एब्जॉर्ब कर लेगी, साउंड का रिफ्लेक्शन अच्छे से नहीं होता तो एको प्रोड्यूस नहीं होता, ठीक है।
Absorb.
तो आप देखना कभी भी किसी ऑडिटोरियम या थिएटर में जाना, कर्टन्स लगे होते हैं या वुडन स्ट्रक्चर होता है। क्या होता है?
Yes sir.
Curtains लगे होते हैं या फिर
Yes.
Wooden structure.
Wooden.
Wooden structure होता है। क्यों?
सर ज्यादातर वुडन ही होता है।
हाँ समझ में आ गया क्यों? ठीक है, क्योंकि Sound का रिफ्लेक्शन अच्छे से नहीं हो।
Yes sir.
क्लियर है? और भी एक और कर्टन, पर्दे, ठीक है, कपड़े, कपड़े से लटके रहेंगे, है ना, डिजाइन के लिए, या फिर मतलब डिजाइन ऐसी बना देते हैं ताकि वो, लेकिन मेन रीजन क्या है उसका, एको प्रोड्यूस नहीं हो, ठीक है।
Sir curtain क्या है? Okay sir.
अब देखिए, अब जो डिजाइन होती है, ठीक है, कभी भी आप देखना कि कई बार क्या होती है, डिजाइन भी क्या होते हैं, कभी भी प्लेन नहीं लगाएँगे, उसमें भी क्या कर देंगे, ऐसे डिजाइन बना देंगे।
Okay sir.
क्या बना देंगे? डिजाइन बना देंगे। उस डिजाइन से क्या होगा कि साउंड जब आएगा तो साउंड का रिफ्लेक्शन प्रॉपर नहीं होगा। अभी देखो इतना साउंड टकराया तो इतने का रिफ्लेक्ट हुआ, फिर थोड़ा साउंड, तो सब साउंड का अलग-अलग टाइम पे रिफ्लेक्शन हो रहा है,
Sir.
Yes
सब साउंड का अलग-अलग टाइम पे रिफ्लेक्शन होगा तो साउंड पूरा रिफ्लेक्ट क्या एक साथ नहीं होगा, तो आ-, आपको इसलिए एको सुनाई नहीं देगा। क्लियर है?
Yes.
अब इधर देखो, अब हम बात कर, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल समझाते हैं।
सर प्लीज एक और बार समझाएँगे।
जैसे बेटा अभी एक हम बड़ा साउंड बना देते हैं, जैसे हमने बोल दिया कि ये डिजाइन से, क्लियर है। अब साउंड आया तो साउंड आया जब इतना टकराएगा तो इतना टकराया, बस इ-, इस रेंज का साउंड टकराया ना, तो ये थोड़ा सा साउंड रिफ्लेक्ट होगा। वो थोड़ा सा साउंड तो हमें सुनाई नहीं देता ना, जब ज्यादा अमाउंट आएगा तभी सुनाई देगा।
Yes sir.
फिर, फिर थोड़ी देर के बाद ये वाला रिफ्लेक्शन होगा, फिर थोड़ी देर के बाद में होगा, तो सब रिफ्लेक्शन का टाइम क्या हो गया, अलग-अलग हो गया।
Different. Yes sir.
तो सब रिफ्लेक्शन का टाइम अलग-अलग हो गया, मतलब सब छोटे-छोटे अमाउंट में आएगा और इतने कम अमाउंट में आएगा तो हमें सुनाई वैसे भी नहीं देगा।
Yes.
क्लियर है?
Yes sir आ गया।
हाँ, तो सेम चीज होती है कि जब क्या होता है, हमारा घर खाली होता है, हमारा घर क्या होता है, पूरा खाली होता है, तो खाली होता है तो आपकी केवल वॉल्स रिफ्लेक्ट करती है साउंड को। कौन करती है? वॉल करती है।
Ball.
Wall करेगी या सीलिंग करेगी या नीचे वाली फ्लोर करेगी, तो साउंड का थोड़ा सा एको सुनाई देता है। क्लियर है?
Yes sir.
लेकिन यदि हमारे घर में क्या है, टेबल है, चेयर है, कर्टन्स है, टीवी है, सब सामान रखे हुए हैं, तो सब अलग-अलग इनप्रॉपर रिफ्लेक्शन करेंगे, ठीक है।
अलग अलग टाइम पे करेंगे।
तो इसलिए आपको जब घर बड़ा है तो आपको एको सुनाई नहीं देता है, लेकिन घर जब खाली होता है तो हमें हल्का सा एको सुनाई देता है।
यस सर समझ में आ गया।
क्लियर है?
यस।
Yes sir.
अब हो गए डाउट क्लियर तुम्हारे?
यस सर हो गया।
अब सुना करो यार मतलब ठीक है? तो दोनों एको की दोनों कंडीशन समझ में आई। पहली क्या है? Intensity of reflected sound should be sufficient for hearing मतलब जो रिफ्लेक्टेड साउंड है उसमें इतनी इंटेंसिटी होना चाहिए कि वो हम सुन सके हमारी रेंज में हो। क्लियर है? दूसरा है जो रिफ्लेक्टेड बॉडी है वो कम से कम कितनी दूर होना चाहिए सोर्स से? 17 मीटर दूर होना चाहिए। क्लियर है? हाँ मतलब जैसे आपको पता है कि माउंटेन में एको प्रोड्यूस होता है लेकिन बिल्कुल माउंटेन की वॉल के पास जाके बोलोगे हेलो तो आपको एको सुनाई नहीं देगा। ठीक है?
अच्छा आगे
ठीक है? आ गई वो समझ में? तो कोई
सर रिसेंट वाली स्लाइड दिखा देना।
ये वाली ठीक है?
नहीं सर इसके आगे वाली।
इसके आगे वाली तो कुछ है ही नहीं।
सर इसके पीछे वाली पीछे वाली सबसे पीछे इसके पीछे।
ठीक है।
हाँ सर यही वाली यही वाली।
तो अब दो एको समझ में आ गया क्या होता है?
यस सर समझ
एक, एको की कंडीशन समझ में आ गई दोनों?
Yes, sir.
Yes sir
Yes sir
ठीक है?
Yes, sir.
हम्म ठीक है। अब हम आते हैं टाइप्स ऑफ़ साउंड ठीक है? हम जो नॉर्मल साउंड सुनते हैं उसकी फ्रीक्वेंसी रेंज क्या होती है?
सर 10 टू 180
अबे यार नहीं। हम जो नॉर्मल साउंड सुनते हैं उसकी frequency
60 to 50.
ये बताया था?
Yes sir twenty two twenty
180.
Twenty
twenty thousand hertz clear है?
Yes
आ गई बात समझ में? इससे यदि कम होता है तो उनको हम क्या बोलते हैं?
Infra.
Infrasound Infrasonic या इंफ्रासाउंड और इससे ज़्यादा होता है तो?
infrasonic. अल्ट्रासोनिक।
अल्ट्रासोनिक।
ठीक है। जो अल्ट्रासाउंड अल्ट्रासोनिक साउंड होता है इसकी क्या होती है? हाई फ्रीक्वेंसी होती है। क्या होती है?
High
high frequency
frequency high होती है मतलब इस तरह के साउंड में होती है हाई एनर्जी क्या होती है?
हाई एनर्जी
ठीक है? और इस साउंड का हम बहुत सारा यूज़ करते हैं। इस साउंड का क्या करते हैं हम? बहुत सारा यूज़ करते हैं ठीक है? अलग अलग कामों में ठीक है? और अल्ट्रासाउंड की एक और प्रॉपर्टी होती है ये स्प्रेड कम होता है। ये क्या होगा?
सर लेकिन ऐसा क्यों?
इसकी प्रॉपर्टी है मतलब ठीक है? ठीक है? तो देखो जो अल्ट्रासाउंड होता है वो स्प्रेड क्या होता है? कम होता है। अच्छा स्प्रेड कम होने का क्या बेनिफिट मिलेगा?
सर वो पर्टिकुलर एक ही पॉइंट पे
वो ज़्यादा दूर तक जा सकता है है ना? उसकी इंटेंसिटी कम दूर तक कम होगी। जैसे देखो एक सोर्स ये है आपका ठीक है? और एक सोर्स ये है दोनों को आप कंपेयर करना। ये क्या कर रहा है? एनर्जी को ऐसे स्प्रेड कर रहा है ना? और ये क्या कर रहा है? एनर्जी को लेस स्प्रेड कर रहा है। तो कौन सा वाला ज़्यादा दूर तक जाएगा?
नीचे
नीचे नीचे
वाला।
वो लेस सेल कर रहा है
वाला।
तो अल्ट्रासाउंड क्या होता है?
सर सेकंड।
स्प्रेड कम होता है तो ये ज़्यादा दूर तक जाता है। क्लियर है? अब देखो इसके Uses की हम बात करते हैं, ठीक है?
Yes sir.
अब किसके यूजेस क्या है? जैसे आपने देखा होगा, सबको पता है इसके यूजेस, लेकिन आप ध्यान नहीं देते हो। एक, अच्छा एक बात बताओ, ऑयल और वाटर को आपने एक बॉटल में डाल दिया, क्या होगा?
तो ऑयल ऊपर उठ जाएगा और वाटर नीचे
Oil
Oil float करने लगेगा वाटर
है ना?
floats because it has high density.
हाँ। अब आपको नकली ऑयल बनाना है, मतलब ऑयल में वाटर मिलाना है, तो क्या करेंगे हम इसमें भेज देते हैं अल्ट्रासाउंड। क्या भेज देते हैं? अल्ट्रासाउंड। तो अल्ट्रासाउंड क्या करेगा, इसको सबको क्या करेगा, तेजी से वाइब्रेट करेगा, क्योंकि उसकी फ्रीक्वेंसी बहुत ज्यादा है। तो वो इतना वाइब्रेट करेगा, इतना वाइब्रेट करेगा कि दोनों परमानेंटली
ये
मिक्स हो जाएँगे।
मिक्सअप हो जाएँगे।
चलो परमानेंट मिक्सअप हो जाएँगे फिर अलग नहीं कर सकते।
हाँ ठीक है, बिल्कुल ठीक है। तो परमानेंटली मिक्सअप करने के लिए क्या करते हैं, ठीक है, अब जैसे आपका आलमंड ऑयल है, ठीक है,
यस
सर
हाँ बोलो।
सर जैसे इंफ्रा साउंड हम सुन नहीं सकते सर अल्ट्रासाउंड भी नहीं सुन सकते।
नहीं नहीं बेटा, ये है हमारी रेंज ऑफ हियरिंग, ठीक है,
ओके सर सर मतलब वो नहीं सुन
ठीक है, हाँ। तो पहला यूज समझ में आया, मिक्सअप करने में डिफरेंट डेंसिटीज के लिक्विड को, क्लियर है। दूसरा है, कई बार क्या होता है, जो आपके वॉच वगैरह होते हैं उसके पार्ट्स बड़े छोटे-छोटे होते हैं,
सर
ठीक है,
Yes sir.
Yes सर
तो उनको हम क्या ऐसे कपड़े से साफ कर सकते हैं?
सर
नहीं कर सकते ना।
नो
क्या करते हैं, उनको एक डिब-, छोटी सी डिब्बी में लेके हम उस पार्ट्स को ऐसे निकाल देते हैं, उसमें उसमें क्या डाल देते हैं, छोटा सा पेट्रोल डाल देते हैं। क्या डाल देते हैं? पेट्रोल। और उनमें अल्ट्रासाउंड भेजते हैं, तो ये सब वाइब्रेट होंगे,
Yes sir.
ठीक है, और ये वाइब्रेट होते हैं, ठीक है।
सर पेट्रोल क्यों डाला?
पेट्रोल उनको जो जैसे आपको जो चिकने वाले इम्प्योरिटीज होती है ना, जैसे ऑयल हो गया, ठीक है, या फिर जैसे आपने कहीं स्टिकर लगाया, मान लो आपने अपनी टेबल पे स्टिकर को निकाल दिया तो थोड़ा सा गम रह जाता है,
सर
वो गम कई बार साफ नहीं होता, उसको आप पेट्रोल से करोगे तो हो जाएगा, ठीक है।
यस sir
जैसे पेंट हो गया आपका, जो ऑयल पेंट होता है वो यदि कपड़ों पे गिर गया, फ्लोर पे गिर गया तो वो, हाँ ठीक है।
sir पेट्रोल हेल्प करता है रिमूव करने
तो जैसे आपका थिनर होता है कि नहीं होता है यार, गर्ल्स को तो पता है, नेल पॉलिश का थिनर होता है कि नहीं होता है? सॉरी, थिनर क्या बोलते हैं उसको, रिमूवर क्या होता है उसको, जो नेल पॉलिश रिमूवर होता है कि नहीं, वो काम आप पेट्रोल से भी
Yes sir.
नेल
कर सकते हो, ठीक है। पेट्रोल से भी करोगे तो आपकी नेल पॉलिश क्या होगी, निकल सकती है।
सर लेकिन पेट्रोल तो महँगा आएगा ना।
तो जो भी वो कौन सा सस्ता आता है आपका, ठीक है। तो इसलिए है ना, तो ये इसको हम वाइब्रेट करते हैं तो क्या हो जाएगा आपका, उसके डस्ट पार्टिकल सेपरेट हो जाते हैं। अच्छा ये बताओ, लेंस कार्ट कौन कौन गया है लेंस कार्ट के शोरूम?
गया है कोई नहीं गया?
यस सर गया हूँ।
तो लेंस कार्ट के Showroom में कभी जाना आप, है ना?
Yes sir.
अब तो क्या करना, वहाँ वहाँ पे एक मशीन रखी है स्पेक्स धोने की, नोटिस किया?
सर गया हूँ। यस सर।
तो देखो, यदि हमारे ये ऐसे स्पेक्स होते हैं, है ना? तो हम नॉर्मली जब हम कपड़े से साफ़ करते हैं तो मोस्टली कौन सा वाला पार्ट साफ़ कर सकते हैं? बीच वाला ही कर सकते हैं ना हम,
सर लेंस सर उसमें तो पूरे क्लीन हो जाते हैं।
ठीक है? हम ये वाला पार्ट साफ़ कर लिया मोस्टली, लेकिन क्या होता है, जो एजेस है, एजेस में क्या होते हैं, डस्ट पार्टिकल या थोड़ा सा कालापन यहाँ
साइड साइड में रह जाता है।
सर वो जम जाते हैं वहाँ पे।
यहाँ पे रहता है कॉर्नर्स में। तो लेंस Lens cart पे वहाँ पे मशीन रखी हुई है, उसको क्या पानी में डाल के वो ऑन कर देता है, तो वो इनको क्या करता है, वाइब्रेट करता है।
Yes sir.
क्या करता है, ऐसे ऐसे वाइब्रेट करता है, है ना? ऐसे ऐसे वाइब्रेट किया, वाइब्रेट किया तो ये सब डस्ट पार्टिकल क्या हो जाते हैं, सेपरेट हो जाते हैं, ठीक है?
मूव हो जाते हैं यस
तो अल्ट्रासाउंड का क्लीनिंग में भी यूज होता है।
सर उनके पास अल्ट्रासाउंड होता है।
हाँ, उसमें अल्ट्रासाउंड होता है तो पानी हल्का हल्का हिलता हुआ दिखाई देता है आपको, ठीक है? हल्की हल्की सी वेव बनती हुई वाइब्रेट होता हुआ दिखता है, और उस वाइब्रेशन से डस्ट पार्टिकल क्या होते हैं, सेपरेट होते हुए आपको दिखाई देंगे। क्लियर है? तो आप जा सकते हो, है ना, अपना स्पेक्स को, वो उसमें होता है नीचे अल्ट्रासाउंड वाइब्रेट करता है।
अल्ट्रासाउंड कैसे मिलता है?
अल्ट्रासाउंड बेसिकली क्या है, वाइब्रेशन है, हाई वाइब्रेशन, ठीक है, जिसकी फ्रिक्वेंसी ट्वेंटी हर्ट्ज से ज्यादा हो, ठीक है? तो आप वहाँ पे अपने स्पेक्स साफ करवाने जा सकते हो जिसके लगे हो। क्लियर है? और भी इसके यूज हैं, वो हम नेक्स्ट उसमें पढ़ते हैं।
Okay sir.
जैसे सोनोग्राफी में होता है, अल्ट्रासाउंड सोनोग्राफी होती है, है ना? किडनी स्टोन को ब्रेक देखने में सोनोग्राफी करवाते हैं कि किडनी स्टोन कितना बड़ा है, ठीक है?
Yes sir. Sir.
तो वो चीज भी कहाँ होती है, अल्ट्रासाउंड sonography होती है ना।
Phone
तो आप कभी भी सोनोग्राफी पे जाएँगे तो वहाँ लिखा होगा अल्ट्रासाउंड सोनोग्राफी, ठीक है? खैर उसके,
ये सर Ultrasound सुना
yes sir.
हाँ, तो ठीक है, उसका हम यूज करते हैं सोनोग्राफी में, मेडिकल पर्पसेज में, और उसकी एनर्जी ज्यादा होती है तो अल्ट्रासाउंड ड्रिलिंग भी होता है।
है।
क्या होता है, अल्ट्रासाउंड ड्रिलिंग। अच्छा देखो, वेल्डिंग क्या होता है पता है?
Yes sir.
Yes sir.
Welding क्या होता है, एक ये मेटल है, एक ये मेटल है, कोई भी लिक्विड को हमने कहा है इसके बीच में फिल कर दिया तो दोनों ज्वाइंट हो जाएँगे, है ना।
Yes sir.
तो कई बार ये साउंड अल्ट्रासाउंड ड्रिलिंग भी होती है, सॉरी अल्ट्रासाउंड वेल्डिंग, कि आपने अल्ट्रासाउंड भेजा बहुत हाई फ्रिक्वेंसी का, तो ये लिक्विड क्या हुई, यहाँ की मेल्ट हो गई, और मेल्ट होके यहाँ फिल हो गई, तो ये क्या हो जाएँगे, वापस दोनों से परमानेंटली ज्वाइंट हो जाते हैं, ठीक है। तो ये अल्ट्रासाउंड के यूजेस है, वो हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे, ठीक है। आज को बस हमें ये ECHO समझ में आ गया पूरा।
Yes sir अच्छे से समझ आ गया।
Yes sir.
सर अल्ट्रासाउंड वाला बता देना।
सर नेक्स्ट स्लाइड सर वो रेड पेन।